जाफराबाद जालना के ग्राम गीता प्रचारक ने कहा कि राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज का राष्ट्रधर्म उनके दर्शन में प्रतिबिंबित होता है। राजेंद्र वैद्य द्वारा राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज की जयंती के अवसर पर मंगलवार को राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज nagpur विश्वविद्यालय में राष्ट्रधर्म और संत दर्शन विषय पर व्याख्यान आयोजित किया गया।
विश्वविद्यालय के जमनलाल बजाज प्रशासनिक भवन में आयोजित व्याख्यानमाला की अध्यक्षता माननीय कुलपति डॉक्टर सुभाष चौधरी द्वारा सेवा प्रदान की गई। इस अवसर पर जालना के ग्राम गीता प्रचारक राजेंद्र वैद्य व्याख्याता थे तथा प्रो चांसलर डॉक्टर मुख्य अतिथि थे। साथ ही संजय दुधे एवं रजिस्ट्रार डॉक्टर राजू हिवसे उपस्थित थे। राष्ट्रसंत व्याख्यानमाला का ग्यारहवां पुष्पांजलि अर्पित करते हुए वैद्य ने कहा कि वे राष्ट्रसंत के विचारों का पत्र लेकर आए हैं और केवल डाकिये का काम कर रहे हैं। भारत का इतिहास लाखों वर्ष पुराना है और रामायण महाभारत ने वचन, भाईचारा, प्रेम, नैतिकता की शिक्षा दी है। हमारे देश की महान संस्कृति यह है कि संत शास्त्र लेकर पैदा हुए। गौतम बुद्ध की तपस्या ने पूरी दुनिया को प्रभावित किया है। इसी प्रकार 1271 में संत ज्ञानेश्वर महाराज ने विश्व धर्म की व्याख्या की। सत्रहवीं सदी में तुकाराम महाराज और 21वीं सदी में वैराग्यमूर्ति गाडगे बाबा ने रोकड़ा धर्म की शिक्षा दी। वैद्य ने कहा कि यह हमारे देश की विशेषता है कि राष्ट्र संतों ने राष्ट्रधर्म की शिक्षा दी। राष्ट्रसंत का जन्म 1909 में ब्रिटिश शासन के दौरान हुआ था। उन्होंने बारह वर्ष की उम्र में अपना घर छोड़ दिया। इसके बाद महाराज ने कई रचनाएं की जो मानवता की वकालत करती थी। उन्होंने संदेश दिया कि सभी को सभी धर्मों का सम्मान करते हुए सामूहिक रूप से प्रार्थना करनी चाहिए। वैद्य ने कहा कि महाराज ने साहित्य के माध्यम से अपनी अलग पहचान दी। देश के लिए जीना या अवसर के लिए मरना संतों का राष्ट्रीय धर्म था। उन्होंने सामुदायिक प्रार्थना के माध्यम से सभी पंथों, सभी धर्मों का सम्मान करने का संदेश दिया है। राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।